जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, मंगलसूत्र शीर्षक अधूरे उपन्यास के लेखक का नाम बताना है। देखिए, ये मंगलसूत्र जिसका भी उपन्यास है ये अधूरा उपन्यास माना जाता है। मंगलसूत्र किसका है ये आपको बताना है। तो आपका यहाँ पर जो सतासीवा क्वेश्चन है उसका राइट आंसर है प्रेमचंद्र, आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अठासी यहाँ पर पूछा है, इनमें से कौन सा उपन्यास प्रेमचंद्र का नहीं है? गोदान, कर्मभूमि, सेवा सदन या शेखर एक जीवनी। क्वेश्चन नंबर अठासी का सही आंसर बताइए। तो वह उपन्यास जो प्रेमचंद जी का नहीं है तो शेखर एक जीवनी, विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर है। शेखर एक जीवनी अज्ञेय का उपन्यास है, ये प्रेमचंद जी का नहीं है। प्रतिभा सॉरी प्रतिज्ञा उपन्यास के लेखक कौन है? ये भी आपका उपन्यास है। प्रतिज्ञा क्या है? एक उपन्यास है और इसके लेखक नागार्जुन, प्रेमचंद, रेणु या यशपाल। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है, इसके जो लेखक हैं प्रेमचंद जी हैं प्रतिज्ञा उपन्यास के। क्वेश्चन नंबर आपका नब्बे क्या पूछा गया है, वीरांगना नामक उपन्यास की रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद या जगन्नाथ दास जगन्नाथ या फिर रामनरेश त्रिपाठी, रामधारी सिंह दिनकर। तो वीरांगना नामक जो उपन्यास है इसके लेखक हैं रामनरेश त्रिपाठी, आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका इक्यानवेवा क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है तो देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर पूछा है भागवंती उपन्यास की रचयिता कौन है? भागवंती उपन्यास की रचयिता आपसे यहाँ पर पूछा है, सुदर्शन है, रामवृक्ष बेनीपुरी है, ज्ञानेंद्र अज्ञेय है। तो आपका यहाँ पर इक्यानवे का जो सही आंसर है वह है राइट आंसर विकल्प नंबर एक, यानी कि सुदर्शन। कौन है? सुदर्शन आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, सुदर्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर मैं बानवे पूछा है, वयम रक्षाम, वयम रक्षाम ये जो इसके आपके लिए ये बताना है ये क्या है, निबंध संग्रह है, संस्कृत नाटक है या काव्य उपन काव्य ग्रंथ है या फिर उपन्यास है। वयम रक्षाम आपका राइट आंसर है ये उपन्यास है। क्या है? उपन्यास है, बिल्कुल सही। ये चतुरसेन शास्त्री जी का के द्वारा रचित एक महत्वपूर्ण उपन्यास माना जाता है वयम रक्षाम। क्वेश्चन नंबर आपका तिरानवे क्या पूछा गया है, देखिए निम्नलिखित काव्य कृतियों में किसका संबंध काशी से नहीं है? तो निम्नलिखित का कथा कृतियों में कथा कृतियों में बताना है किसका संबंध काशी से नहीं है। तो आपका यहाँ पर तिरानवे का जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर तिरानवे का विकल्प नंबर बी, अलग अलग बेतरणी, अलग अलग बेतरणी आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अलग अलग बेतरणी जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर यहाँ पर है। बता दें हम आपके लिए पीजीटी, टीजीटी, जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा में ये क्वेश्चन आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछे गए ही क्वेश्चन हैं ये। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो यहाँ पर देख लेते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौरानवे क्या पूछा है, देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यास अनामदास का पोथा में किस उपनिषद के सर्वाधिक स्थलों का प्रयोग हुआ है, बताइए। चौरानवे आपका यहाँ पर क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्या होगा राइट आंसर, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है चौरानवे का विकल्प नंबर बी, यानी कि छांदोग्य उपनिषद आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। छांदोग्य उपनिषद आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंचानवे क्या पूछा है, अनामदास का पोथा, अनामदास का पोथा शीर्षक उपन्यास के लेखक कौन है, जल्दी से कमेंट में बताइए। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पंचानवे का सही आंसर आपका जो यहाँ पर होगा वह है आपका राइट आंसर डी, यानी कि हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो है अनामदास का पोथा नामक ऐतिहासिक उपन्यास माना जाता है और इसके लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। और यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन क्या पूछा है तो देख लेते हैं आपका क्वेश्चन, आपका अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर छियानवे। देखिए ये रहा क्वेश्चन नंबर छियानवे आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा समूह आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यासों को दर्शाता है, वह समूह आपके लिए बताना है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छियानवे में। बताइए वह कौन सा समूह है जो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यासों को दर्शाता है। छियानवे का आपका जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। बाणभट्ट की आत्मकथा, चारु चंद्रलेख, पुनर्नवा, अनामदास का पोथा, ये जो है आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर संतानवे व क्वेश्चन पूछा है, बाणभट्ट की आत्मकथा किसकी औपन्यासिक कृति है। क्वेश्चन नंबर संतानवे का सही आंसर बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर बाणभट्ट की आत्मकथा किसकी औपन्यासिक कृति है, ये कृति किसकी है, हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर होगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। बाणभट्ट की आत्मकथा है ये क्या है आपको बताना है, एक नाटक है, एक जीवनी है, एक आत्मकथा या एक उपन्यास। तो क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर अंठानवे और इसका जो सही आंसर है वह है आपका डी, यानी कि एक उपन्यास आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे पूछा बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है, ये क्वेश्चन डबल हो गया और आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी यहाँ पर सही आंसर है, डबल हो गया है ये क्वेश्चन। बाणभट्ट की आत्मकथा क्या है ये भी आपका अभी अब पूछा गया था, एक उपन्यास है ये, मगर ये जो है अलग अलग परीक्षाओं में जो है पूछे गए हैं अलग अलग तरह से। ये आपका टीजीटी 2001 में पूछा गया महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है चारु चंद्र लेख के उपन्यास कार कौन है, बताइए।
क्वेश्चन नंबर 101 है और ये आपका 2004 में पूछा गया था, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर। चारुचंद्र लेख ये जो है एक उपन्यास है और इसके उपन्यासकार हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी किस धारा के उपन्यासकार हैं? यानी कि सांस्कृतिक मिथकीय, प्रयोगवादी, सामाजिक सांस्कृतिक या प्रगतिवादी। क्वेश्चन नंबर 102 का आपके लिए आंसर बताना है। तो 102 का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह आपका राइट आंसर बिल्कुल सही। जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा में पूछा गया महत्वपूर्ण क्वेश्चन बी राइट आंसर है। सामाजिक सांस्कृतिक उपन्यासकार माने जाते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 103 पूछा है, भट्टनी किस उपन्यास की नायिका हैं? भट्टनी बताना है 103 में, तो क्या होगा राइट आंसर बताइए। भट्टनी किस उपन्यास की नायिका हैं? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 103 में आपका विकल्प नंबर ए यानी कि बाणभट्ट की आत्मकथा। बाणभट्ट की आत्मकथा आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 104 क्या पूछा है देख लेते हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यासों का सही अनुक्रम बताना है, कौन सा यहाँ पर सही अनुक्रम होगा। क्वेश्चन नंबर 104 का राइट आंसर बताइए। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है, क्या है राइट आंसर? 104 का राइट आंसर होगा आपका उपन्यासों का सही अनुक्रम में आपका बी राइट आंसर होगा, बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्रलेख, पुनर्नवा और अनामदास का पोथा। ये जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यासों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर आपका दिया गया है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आपका अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 105 आपसे पूछा है। देखिए, पंडित किशोरीलाल गोस्वामी का उपन्यास निम्नलिखित में से कौन नहीं है, बताइए। नहीं पूछा है आपसे, नहीं है तो 105 का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह आपका राइट आंसर कि पंडित किशोरीलाल गोस्वामी का उपन्यास निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है, तो 105 का राइट आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही विकल्प नंबर डी भोजपुर का ठग आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन ये जो है किशोरीलाल गोस्वामी का नहीं है, ये गोपाल राम गहमरी का एक उपन्यास है भोजपुर का ठग। क्वेश्चन नंबर 106 पूछा है, रजिया बेगम किसकी, ये आपके लिए बताना किसकी रचना है, रजिया बेगम। तो 106 का राइट आंसर बताना है, तो 106 का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि किशोरीलाल गोस्वामी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 107 क्या पूछा है, प्रसाद द्वारा रचित इरावती कैसा उपन्यास सामाजिक है, ऐतिहासिक है, यथार्थवादी है या पौराणिक है? तो 107 का आपका जो सही आंसर है, 107 का राइट आंसर टीजीटी 2011 में एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ये टीजीटी 2002 में पूछा गया था आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि ऐतिहासिक। प्रसाद द्वारा रचित इरावती कैसा उपन्यास है? ऐतिहासिक है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 108 आपसे क्या पूछा है, देखिए जयशंकर प्रसाद के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? मंगलसूत्र है, इरावती है, तितली है, कंकाल है। अभी आपको हमने शुरू में भी बताया था कि जय, बताइए क्या होगा राइट आंसर। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है इरावती, आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 109 क्या पूछा है, कंकाल एक प्रकार से पाप और पुण्य की समस्या का उपन्यास है। इस कथन के समक्ष जयशंकर प्रसाद के बाद निम्नलिखित में से किस उपन्यास में इस समस्या को मुख्य रूप से उठाया गया है? तो बताइए जयशंकर प्रसाद के बाद कौन से उपन्यास में इस समस्या को मुख्य रूप से उठाया गया है? तो 109 का राइट आंसर है आपका डी यानी कि चित्रलेखा आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 110 क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार हैं? उपन्यासकार किसे कहा जाता है? मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार कहा जाता है इलाचंद जोशी, जैनेन्द्र अज्ञेय, मनोहर श्याम जोशी। सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? दिए गए विकल्पों में से इलाचंद जोशी, जैनेन्द्र अज्ञेय तीनों मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार हैं, अतः इस विकल्प में तीन विकल्प सही हैं। और यहाँ पर जो है क्या हुआ था, यूपी माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने अपनी प्रारंभिक उत्तर उत्तर कुंजी में इस प्रश्न का विकल्प डी माना था, किंतु संशोधित उत्तर कुंजी में इस प्रश्न को मूल्यांकन से बाहर कर दिया था। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, गुलाम मंडी उपन्यास की लेखिका हैं। गुलाम मंडी उपन्यास की लेखिका आपके लिए बताना है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर डी यानी कि निर्मल भुराड़िया आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 112 क्या पूछा है वह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 112 आपका यहाँ पर दिया गया है, दीवार को दीवार में एक खिड़की रहती थी उपन्यास की रचना की है, किसने की है? गिरिराज किशोर, अरुण अरुण कमल, काशीनाथ सिंह या विनोद कुमार शुक्ल। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 112 का डी राइट आंसर होगा, विनोद कुमार शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, भूतनाथ उपन्यास के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर 113 का सही आंसर बताना है और 113 का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह है आपका राइट आंसर बिल्कुल सही, विकल्प number C right answer है देवकी नंदन खत्री। देवकी नंदन खत्री आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका 114 क्या पूछा है, गली आगे मुड़ती है के लेखक हैं।
क्वेश्चन नंबर 114 पूछा है, गली आगे मुड़ती है के लेखक कौन है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 114 का विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है, शिव प्रसाद सिंह। शिव प्रसाद सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर है। ये उपन्यास है और इसके लेखक शिव प्रसाद सिंह हैं। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो अगला क्वेश्चन आपका ये रहा आपकी स्क्रीन पर, नीला चांद उपन्यास के लेखक कौन है? ये, ये जो है आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, नीला चांद ये उपन्यास है। इस प्रकार पूछा जाता है नीला चांद किस विधा की रचना है, उपन्यास है और इसके लेखक हैं, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 116 क्या पूछा है देख लेते हैं। नूतन ब्रह्मचारी कृति के लेखक हैं। नूतन ब्रह्मचारी एक कृति है और इसके लेखक हैं। तो क्वेश्चन नंबर 116 का सही आंसर आपको बताना है। तो बिल्कुल सही 116 का राइट आंसर आपका होगा विकल्प नंबर डी यानी कि बालकृष्ण भट्टे। बालकृष्ण भट्टे आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका 117 पूछा है, सौ अजान एक सुजान नामक उपन्यास के लेखक कौन है? तो प्रेमचंद, गोपाल राम गहमरी, लज्जाराम मेहता या बालकृष्ण भट्टे। सौ अजान एक सुजान, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा बालकृष्ण भट्टे आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। बालकृष्ण भट्टे जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। नूतन ब्रह्मचारी है, नाटक है, उपन्यास है, कहानी संग्रह है, इनमें से कोई नहीं है। टीजीटी परीक्षा में पूछा गया 2004 में, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा right answer, B right answer है, उपन्यास है। ई क्या है उपन्यास आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका 119 पूछा है, काला जल का कथानक किस समस्या से संबंधित है? स्त्री उत्पीड़न, भ्रष्टाचार, दलित समस्या या सांप्रदायिकता। काला जल का कथानक किस समस्या से संबंधित है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है ये जो है सांप्रदायिकता से संबंधित है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है? तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं आपका अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, तो क्वेश्चन नंबर 120 आपका ये रहा, काला जल उपन्यास के लेखक कौन है? तो बदीउज्जमा है, रमेश बख्शी हैं, सानी है, कृष्णा सोबती हैं। तो आपका सही आंसर है सानी, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। ये आपका 2010 में पीजीटी में पूछा गया महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।